नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, Himindia education एक बार फिर से आपके लिए जॉब अपडेट लेके आया है और इस बार जो हमारी वैकेंसीज रहने वाली है, जिसकी हम लोग बात करने जा रहे हैं, वो HOSTEL CARETAKER की रहने वाली है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कहाँ पे ये वैकेंसी निकली है और कौन से कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसको अप्लाई करने का जो मेथड रहेगा वो कैसा रहेगा और आपकी जो सिलेक्शन होगी वो कैसे होगी। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस वीडियो के साथ। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि डेली हम लोग आपके लिए जॉब अपडेट लेके आते हैं ताकि वो आपके पास इन टाइम पहुंच सके, इसलिए बेल बटन को ऑन भी ज़रूर करें। तो ये नो, जो नोटिफिकेशन है दोस्तों, आप देख सकते हैं कि एक अगस्त 2022 को ये रिलीज़ की गई थी और आज ही के दिन जो है हम लोग आपको इससे अपडेट करवा रहे हैं। आईआईटी मंडी में है जो है दोस्तों HOSTEL CARETAKER की वैकेंसीज फिल होने जा रही हैं। इसमें नंबर ऑफ पोस्ट की बात की जाए तो दो रहेगी और क्वालिफिकेशन की इसमें बात की जाए तो कोई भी ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट जिनके कम से कम 55% मार्क्स हो और रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूशन से उन्होंने अपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन पास की हो और कंप्यूटर की नॉलेज रखता हो तो वो कैंडिडेट जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। और डिज़ायरेबल में इसमें एक्सपीरियंस मांगा गया है कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस होगा एक से दो साल का रेलेवेंट ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन का तो आपको इसमें जो है प्रेफरेंस दी जाएगी। लेकिन अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा की बात की जाए तो 21 से 35 वर्ष इसमें एज रहने वाली है आपकी, तो 21 से 35 के बीच के कैंडिडेट ही इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी स्ट्रक्चर की बात की जाए तो सोलह हज़ार दो सौ पचास रुपये जो है इसमें आपकी ग्रोस सैलरी फिक्स की गई है, जिसके साथ साथ आपको ईपीएफ और ईएसआईसी की सुविधा भी उपलब्ध रहेगी। तो ये तो हो गया सैलरी स्ट्रक्चर, आयु सीमा की और क्वालिफिकेशन की बात। तो दोस्तों जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं या फिर एलिजिबल कैंडिडेट है, अगर वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इनके द्वारा एक ये एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए एक लिंक दिया गया है। तो इस वीडियो से तो आपका ये लिंक कॉपी होगा नहीं। इस लिंक से अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो सिंपली आपको गूगल पे जाके हमारी वेबसाइट को सर्च करना होगा W W him dash India dot com. जैसे ही हमारी वेबसाइट ओपन होगी तो फर्स्ट आपको ये लिंक इसी पीडीएफ का मिलेगा, जहाँ से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करें कर सकेंगे। और उसी पीडीएफ के साथ हमने अपने गूगल लिंक पे जो हिम इंडिया डॉट कॉम पे अप्लाई करने का ये लिंक भी डाल रखा है, तो वहाँ से आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। और इस पोस्ट को अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 10 अगस्त रहेगी। 10 अगस्त से 5 बजे से पहले पहले आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ अप्लाई करने से पहले दोस्तों आप अपने डॉक्यूमेंट्स जो है इसमें आप अप्लाई करने के लिए जिसको आपको ज़रूरत पड़ेगी उसको तैयार ज़रूर कर लें, जिसमें कि आपको अपना लेटेस्ट रिज्यूम तैयार करना होगा जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए। इसके साथ साथ आपके पास कोई आईडी प्रूफ होना चाहिए, वो भी पीडीएफ फॉर्मेट में, और साथ में अपने पा, आपके पास लेटेस्ट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होनी चाहिए जो कि इमेज फ़ाइल होनी चाहिए। तो ये तीन डॉक्यूमेंट अटैच होंगे। इसके साथ साथ आपके जितने भी एसेंशियल डॉक्यूमेंट है या आपके पास कोई आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो वो भी उसको आपको सेल्फ टेस्टेड करके पीडीएफ के फॉर्मेट में साथ में इस लिंक पे आपको अपलोड करना होगा। तो दोस्तों, इसमें जो है एजेंसी के द्वारा पूरे राइट रहेगा एजेंसी के पास कि वो शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट को ही फर्दर अगले प्रोसेस के लिए बुलाएँगे, यानी कि इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट करना या नहीं करना ये इस कंपनी के ऊपर डिपेंड रहेगा और आपकी मेडिकल फिटनेस ली जाएगी आपसे सिलेक्शन प्रोसेस के दौरान, अगर आपकी ज्वाइनिंग होती है इस विभाग में। तो जनरल टर्म एंड कंडीशन कुछ इनके द्वारा बताई गई है, आप उस पर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले तो ये दोस्तों आउटसोर्स नौकरी रहने वाली है, जो कि M S easy source H R solution private limited की तरफ से भरी जा रही है, प्योरली टेम्परेरी बेसिस पे जो होगी। और कैंडिडेट जो है इसमें थर्ड पॉइंट में बताया गया कि उसको कोई राइट नहीं होगा यहाँ पे परमानेंट एम्प्लॉयमेंट या रेगुलाइजेशन या कॉन्ट्रैक्ट ऑब्जॉर्व करने के लिए। और असाइनमेंट को आपकी यानी कि नौकरी को कभी भी टर्मिनेट किया जा सकता है विदाउट एनी गिवन आपको नोटिस। और आफ्टर एक्सपायरी द टर्म, जब भी आपका ये जिस टर्म के लिए जिस प्रोजेक्ट के लिए आपको रख रहे हैं, जैसे ही ये आपका एक्सपायर होगा तो उसी के साथ आपको जो है इसमें टर्मिनेट कर दिया जाएगा। उसके लिए आपको इन रिटर्न में इनके द्वारा कुछ नहीं दिया जाएगा। और अगर आप ये नौकरी ज्वाइन करते हैं तो आपको जो आईआईटी मंडी के कोड का कंडक्ट है, जो इंस्टीट्यूशंस नॉर्म्स है, रूल है, पॉलिसी है, वो आपको अडॉप्ट करनी पड़ेगी, वो आपको फॉलो करनी पड़ेगी। तो ये एक दोस्तों जो जॉब अपडेट था जो आईआईटी मंडी में आउटसोर्स कंपनी के थ्रू निकाला गया था। और इसमें जो HOSTEL CARETAKER की है ये फीमेल के लिए ही ये वैकेंसीज रहेगी, तो जितने भी फीमेल कैंडिडेट है सिर्फ वही इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मेल कैंडिडेट के लिए अभी इसमें वैकेंसी नहीं निकाली गई है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ऑन रखें ताकि जब भी हम लोग अगली नोटिफिकेशन लेके आएंगे वो आपके तक इन टाइम पहुंच सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education.